Welcome to chemistry class. Uh, hello students, this is our next lecture. In this lecture we are going to study the Hund's rule of maximum multiplicity. इस लेक्चर में हम Hund's rule of maximum multiplicity study करने वाले हैं। इसके पहले हमने अबो प्रिंसिपल स्टडी किया था। अबो प्रिंसिपल में थ्री पॉइंट्स थे, उसमें से first increasing order of energy ये पॉइंट कवर अप किया था हमने। उसके बाद सेकंड पॉइंट कवर किया था हमने पॉलिस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। ठीक है, ये दोनों पॉइंट कंसिडर किए थे। और पॉलिस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल में एक पॉइंट छूट गया था तो मैं वो अभी बता देती हूँ और थोड़ा सा रिकॉल भी कर, करवा देती हूँ। ठीक है, तो जो पॉलिस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है, उस पॉलिस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल में हमने ये देखा था कि अगर हम हमारे ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है, वैसे भी एक ऑर्बिटल में एक ही कैपेसिटी होती है, ठीक है, अगर हमारे अगर हमारे ऑर्बिटल में कैपेसिटी दो इलेक्ट्रॉन्स की है तो दो इलेक्ट्रॉन में एक इलेक्ट्रॉन जो है वो अपोजिट, मतलब एक इलेक्ट्रॉन की स्पिन अपवर्ड डायरेक्शन में रहेगी तो दूसरे इलेक्ट्रॉन की स्पिन जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में रहेगी। ठीक है, मतलब दोनों एंटी पैरेलल स्पिन इलेक्ट्रॉन रहेंगे और वो जो दो इलेक्ट्रॉन है उनके लिए हमारे पास total four set of quantum number होते हैं। और हमने ऑलरेडी कहा है कि अगर दो इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिटल में ऑक्यूपाई हो रहे हैं तो they must have the opposite spin, उनको अपोजिट स्पिन होना ज़रूरी है। And two electron have a same set of four quantum number. ठीक है, no sorry no two electrons in atom can can have the same set of four quantum number. तो ये हमने दो स्टेटमेंट देखे थे, मतलब दो इलेक्ट्रॉन अगर एक ऑर्बिटल में है तो उनके तीन क्वांटम नंबर सेम रह सकते हैं, बट जो फोर्थ वाला क्वांटम नंबर है वो डिफरेंट होना ज़रूरी है क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम नंबर सेम कभी भी नहीं रह सकते। ठीक है, मैंने क्या कहा कि दोनों इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम नंबर सेम नहीं रहेंगे, उसमें से एक तो भी डिफरेंट होना ज़रूरी है। और इसके लिए हमें एग्जाम्पल दिया था हीलियम का। हीलियम के फर्स्ट इलेक्ट्रॉन में एन वन वन है, फर्स्ट एंड सेकेंड के लिए एन की वैल्यू मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू वन वन है, इवन एजीमुथल क्वांटम नंबर की वैल्यू भी ज़ीरो ज़ीरो है, देन मैग्नेटिक क्वांटम नंबर की भी वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो है। और अब ये कैसे कैलकुलेट किया ये आपको ऑलरेडी मैंने इस प्रीवियस लेक्चर में बता दिया है, तो अगर आप भूल गए होंगे तो आप प्रीवियस वीडियो देखो, आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि how we calculate this. Okay, दो इलेक्ट्रॉन है मतलब एक इलेक्ट्रॉन, दोनों भी इलेक्ट्रॉन एक ही शेल में जाएंगे और इलेक्ट्रॉन पहले एस ऑर्बिटल में जाते तो एस और एस के लिए एल की वैल्यू ज़ीरो होती है और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर वन रहेगा बिकॉज फर्स्ट शेल में जा रहे हैं, और उस एल के अकॉर्डिंग हम एम की वैल्यू निकालते हैं by using formula two L plus one. तो एल की वैल्यू ज़ीरो है तो टू एल प्लस वन मतलब two into zero plus one मतलब उसकी वैल्यू भी वन आएगी और एक वन मतलब एक वैल्यू आएगी और ज़ीरो की वैल्यू जो एम की वैल्यू होती है वो नंबर स्केल के जैसी होती है, मिडल में ज़ीरो होता है, फिर साइड में plus two plus one plus one plus two plus three plus four, even zero के उस साइड में ठीक है, ज़ीरो के राइट हैंड साइड में plus one plus two and left hand side में माइनस वन माइनस टू। तो L two L plus one के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये रिकॉलिंग है, टू एल प्लस वन के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमने अगर पुटअप किया एल के एस के लिए एल की वैल्यू ज़ीरो होती है, ज़ीरो प्लस वन मतलब हमारा आंसर वन आता है, मतलब एम की आपको एक वैल्यू मिलेगी और एम की एक वैल्यू मतलब मिडल वाला ज़ीरो रहेगा। ओके, तो इसके अकॉर्डिंग एम की वैल्यू और एम एस मतलब स्पिन काउंटर नंबर, दो इलेक्ट्रॉन की स्पिन है तो एक इलेक्ट्रॉन अपवर्ड स्पिन है तो दूसरा इलेक्ट्रॉन डाउनवर्ड स्पिन, मतलब एक की प्लस हाफ है तो दूसरे की माइनस हाफ रहेगी। तो उसके अकॉर्डिंग हमें जो सेट मिला है फोर काउंटर नंबर का वो कैसा है, हमें जो सेट मिला है फोर, फोर काउंटर नंबर का, तो उसमें सॉरी हमें जो सेट मिला है फोर काउंटर नंबर का, तो उस सेट में आ, हमें एन की वैल्यू वन, एम एल की वैल्यू ज़ीरो, एम की value zero and last counter number spin counter उसकी वैल्यू प्लस हाफ। दूसरे इलेक्ट्रॉन का देखो, दूसरे इलेक्ट्रॉन में भी चारों जो है वो सेम नहीं है, मतलब फोर काउंटर नंबर की मतलब same set of four counter number नहीं रहेगा, एक तो डिफरेंट रहेगा। जैसे अब यहाँ पे देखो, इसके पास first N is equal to one है, इसके पास भी S N is equal to one है, फिर इसके पास भी L is equal to zero, इसके पास भी एल is equal to zero, तो ये भी सेम हो गया। तीसरा भी सेम है क्योंकि इसके पास भी जीरो, इसके पास भी जीरो है, मतलब ये तीन सेट ऑफ काउंटर नंबर तो सेम ही हो गए। फर्स्ट इलेक्ट्रॉन के भी वन जीरो जीरो है और सेकंड इलेक्ट्रॉन के भी one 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 zero zero है, तो ये तीन स्टार्टिंग के तीन काउंटर नंबर सेम हो गए, तो बचा कौन सा, लास्ट वाला बचा। तो लास्ट वाला जो काउंटर नंबर है that is spin counter number, एक का प्लस हाफ है दूसरे का माइनस हाफ है, मतलब ये दोनों वैल्यू उसकी जो लास्ट काउंटर नंबर की वैल्यू जो है वो डिफरेंट है, इसका मतलब ये सेट चेंज हो गया। अगर दोनों का भी प्लस हाफ हो तो दोनों सेट सेम होते तो इट इज़ नॉट पॉसिबल. मतलब एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन के सेट, चार काउंटर नंबर का सेट जो है वो हमेशा डिफरेंट रहना चाहिए, एक प्लस हाफ दूसरा माइनस हाफ, तो तब बोलते हैं उसको anti parallel spin. Okay, but इसके, इसके बाद भी एक रूल है तो उसमें थोड़ा सा अलग पॉइंट है तो वो भी हम देख लेंगे। तो ये हो गया, तो ये पॉइंट था। देन उसके बाद आपको एक अगेन एक पॉइंट दिया हुआ है, सॉरी ओके सो एक पॉइंट बचा था हमारा, वो पॉइंट देखो यहाँ पे देखो, since an orbital can accommodate since an orbital can accommodate up two electrons only, तो इसका मतलब ये है कि ऑर्बिटल से दो इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट कर सकता है। And the capacity of shell with principal quantum number N to accommodate electron is given by two N square. तो हमें तो ये पता चल गया कि हमें ये पता चल गया कि हमारे एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स रहते, एक अपवर्ड स्पिन वाला दूसरा डाउनवर्ड स्पिन वाला, ठीक है। तो हमारे पास ऐसे दो इलेक्ट्रॉन रहते हैं, upward spin and downward spin, मतलब ऑर्बिटल की कैपेसिटी दो इलेक्ट्रॉन के, बट न्यूक्लियस के अराउंड में, अब न्यूक्लियस मैंने एन लिखा है but it contain proton and neutron, you understand it, ठीक है। अगर मैंने एटम का स्ट्रक्चर ड्रॉ किया तो उसके जो शेल्स है, न्यूक्लियस के अराउंड में जो शेल है, उस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट होंगे, that given by formula two N square. Okay, तो समझ में आ गया। तो शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स वहाँ पे अकोमोडेट होंगे, that is given by formula two N square. तो यहाँ पे एन का नंबर वन है, अब हमारी फर्स्ट शेल है तो इसका नंबर वन है, तो two into one square, one का से मतलब वन, टू इंटू वन मतलब आंसर टू, मतलब हमारे फर्स्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन जाएँगे, only two electron, this is one and this is second. तो ये हम ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो। ये पॉइंट छूट गया था तो I hope I, I will cover it. तो ऑर्बिटल की कैपेसिटी दो की होती है और शेल की कैपेसिटी कैलकुलेट करने के लिए हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। जो भी शेल का नंबर रहेगा वो हम यहाँ पे पुटअप करेंगे। अगर फर्स्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए वो निकालेंगे, सेकंड शेल में कितने चाहिए अगर वो निकालना है तो सेकंड शेल मतलब N is equal to two होता है, सेकंड शेल मतलब N is equal to two मतलब टू का स्क्वायर, तो टू इंटू टू का स्क्वायर मतलब फोर, फोर टू ज़ा एट, मतलब सेकंड शेल में एट जाएँगे। ओके, इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। Now we are going to study the next rule, that is the Hund's rule of maximum multiplicity. ठीक है, <coughs> तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, Hund's rule of maximum multiplicity. ठीक है, condense rule of maximum uh, condense rule of maximum multiplicity, sorry Hund's rule of maximum multiplicity. तो ये हमें स्टडी करना है, Hund's rule of maximum multiplicity का पॉइंट स्टडी करना है। तो देखो, so <coughs> filling of electron in orbital belonging, <coughs> belonging to the same quantum number, Hund's rule of maximum multiplicity, filling of electron in orbital belonging to the same subshell follow the Hund's rule of maximum multiplicity. जब हम इलेक्ट्रॉन को फिल करते हैं ऑर्बिटल में that belonging to the same subshell, same subshell मतलब हमारे पास चार टाइप के सबशेल्स हैं। कौन से कौन से सबशेल है हमारे पास, S subshell, P subshell, D subshell, F subshell. S subshell में एस ऑर्बिटल होते हैं, पी सबशेल में पी ऑर्बिटल्स होते हैं, डी सबशेल में डी ऑर्बिटल्स होते हैं, एंड एफ सबशेल में एफ ऑर्बिटल्स होते हैं। ओके, तो ऐसे हमारे पास चार टाइप के सबशेल्स हैं। और आपको यहाँ पे बोला गया है filling of electrons in the orbitals, जब हम इलेक्ट्रॉन का फिलिंग करते हैं ऑर्बिटल्स में belonging to the same subshell, मतलब एक ही ऑर्बिटल द ऑर्बिटल्स है, हम जब इलेक्ट्रॉन को ऑर्बिटल्स में फिल करते हैं तो वो ऑर्बिटल्स अगर सेम सबशेल से बिलोंग करते हैं, To follow the Hund's rule of maximum multiplicity. तो वो क्या फॉलो करते हैं, Hund's rule of maximum multiplicity का प्रिंसिपल वो फॉलो करते हैं। क्या कहा, orbital belong to the same subshell. जैसे अगर सपोज मैंने एक ऑर्बिटल कंसिडर किया, सॉरी, अगर मैंने एक ऑर्बिटल कंसिडर किया, एक कंसिडर किया वन एस ऑर्बिटल और दूसरा कंसिडर किया मैंने टू एस ऑर्बिटल, ठीक है। अब ये जो दोनों ऑर्बिटल्स है, एक ये फर्स्ट शेल का है और सेकंड ये सेकंड शेल का है। अब orbital belonging to the same subshell, तो ये भी एस सबशेल का है, ठीक है, और ये भी टू एस भी एक ही सबशेल का, दैट इज एस सबशेल। दोनों ऑर्बिटल कैसे है, सेम सबशेल के, the orbitals of equal energy और डिजनरेट ऑर्बिटल, ठीक है। या फिर आप ये भी बोल सकते हैं two S and two P, but उसका देखते हैं हम, ठीक है, थोड़ा सा डाउट क्लियर कर लेंगे हम। तो दोनों ऑर्बिटल अगर सेम सबशेल से है तो वो Hund's rule of maximum multiplicity का रूल फॉलो करते हैं, ठीक है। And that orbitals of orbitals of equal energy और डिजनरेट ऑर्बिटल्स, ठीक है, मतलब ऐसे ऑर्बिटल्स को हम क्या बोलते हैं, डिजनरेट ऑर्बिटल, जिनकी एनर्जी सेम इक्वल होती है। जैसे हम ये कंसिडर कर सकते हैं example of two P, two P orbitals. अब देखो एस का थोड़ी देर छोड़ दो उसको साइड में, अगर हमने टू पी को कंसिडर किया तो हमारे पास टू पी के कितने ऑर्बिटल्स है, थ्री है, two P X, two P Y and two P Z. और ये जो तीनों ऑर्बिटल है वो उनका, उनका सबशेल तो सेम ही रहेगा, ये सारे, सारे तीनों ऑर्बिटल कैसे रहेंगे, एक ही सबशेल में रहेंगे। तो इनकी सबकी एनर्जी कैसे रहेगी, इक्वल, टू पी एक्स की एनर्जी, टू पी वाई की एंड टू पी जेड की एनर्जी कैसे रहेगी, इक्वल रहेगी। तो ये ऑर्बिटल्स कैसे, degenerate orbital, because they have the different orientation but they have the same energy. थोड़ी देर वन एस और टू एस का कंसेप्ट भूल जाओ जो मैंने इसके पहले बताया था। आप अभी क्या ध्यान में रखो, two P orbital, two P orbit, two P इस मेन ऑर्बिटल में ये थ्री ऑर्बिटल्स है, two P X, two P one, two P Z. तो इनका शेल तो सेम ही रहेगा, मतलब ये सबशेल जो है वो सेम सबशेल में रहेंगे, ठीक है, सारे टू, टू पी सबशेल में ही रहेंगे। तो और तीनों का ओरिएंटेशन अलग है बट दो तीनों की एनर्जी इक्वल है, so it is called as a degenerate orbitals. तो इन ये तीनों जो है वो कौन सा रूल फॉलो करेंगे, Hund's rule of maximum multiplicity वो फॉलो करेंगे। आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा कि जब आप इलेक्ट्रॉन को इस ऑर्बिटल में फिलअप करते हो that belonging to the same subshell that follows the Hund's rule of multiplicity, and these orbitals are degenerate orbital. Why it is degenerate? Because they have a different orientation. एक टू पी एक्स एक्स के अलॉन्ग में ऑर्बिटल होता है, two P Y Y Y के अलॉन्ग में रहेगा and two P Z Z के अलॉन्ग में रहेगा। उनका ओरिएंटेशन डिफरेंट है but they have the same energy, उनकी तीनों की एनर्जी सेम है, इसलिए उनको हम बोलते हैं डिजनरेट ऑर्बिटल्स बोलते हैं। Okay, so as per this rule, इस रूल के अकॉर्डिंग पेयरिंग ऑफ <coughs> <coughs> Sorry, as per this rule, इस रूल के अकॉर्डिंग अब वेयर, अब ये जो Hund's rule of maximum multiplicity वो क्या बोलता है, ठीक है, वो हम देखते हैं। उसका स्टेटमेंट दिया कि as per this rule of Hund's of, Hund's rule of maximum multiplicity, pairing of electron in the orbital belonging to the same subshell. जब हम ऑर्बिटल में वो भी सेम सबशेल के, एक ही सबशेल के ऑर्बिटल्स में जब हम इलेक्ट्रॉन का पेयरिंग करते हैं, दैट ऑर्बिटल, मतलब orbital that belonging to same subshell, ऐसे ऑर्बिटल जो सेम सबशेल से बिलोंग करते हैं उसमें जब हम इलेक्ट्रॉन का पेयरिंग करते हैं, मतलब पेयर करते हैं इलेक्ट्रॉन की, तो does not occur, does not, that pairing does not occur unless each orbital belonging to that subshell has got one electron each. जब तक उस सबशेल के ऑर्बिटल में, मतलब सेम सबशेल है और उसमें ऑर्बिटल्स है, तो उन सेम सबशेल के ऑर्बिटल्स में जब तक वन वन इलेक्ट्रॉन नहीं जाता या फिर उस ऑर्बिटल को जब तक वन वन इलेक्ट्रॉन नहीं मिलता तब तक सेकेंड इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल में एंटर नहीं करता। मतलब उस सबशेल में, मतलब ऑर्बिटल जो सेम सबशेल से बिलोंग करते हैं तो उनमें सभी में एक एक इलेक्ट्रॉन जाना चाहिए, तब एक एक इलेक्ट्रॉन जाने के बाद फिर सेकेंड इलेक्ट्रॉन एंटर करता है, तब जाके वहाँ पे पेयरिंग स्टार्ट होता है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने अभी जो आपको इसके पहले मैंने एग्जांपल बताया था टू पी का, तो आपको पता है कि टू पी ऑर्बिटल में जो मैंने अभी बताया था कि टू पी <coughs> इस ऑर्बिटल में टोटल कितने, कितने ऑर्बिटल्स है, एक है टू पी एक्स, दूसरा है टू पी वाई, तीसरा है टू पी जेड। ये तीन ऑर्बिटल है और तीनों का सबशेल कैसा है, सबशेल सेम है, that belongs to the same subshell, ठीक है, that belongs to the same subshell, वो सेम सबशेल से बिलोंग करते हैं, that belong to the same subshell. तो अब इस सेम सबशेल से बिलोंग करने वाले कितने ऑर्बिटल्स है, three orbital, two P X, two P Y and two P Z, ये थ्री ऑर्बिटल्स है, that three orbitals belong to the same subshell. So pairing of electrons in the orbital belonging to the same subshell, जब हम इस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन का पेयरिंग करते हैं, belong to the same subshell does not occur unless each orbital, मतलब तब तक पेयरिंग नहीं होता जब तक each orbital belonging to that subshell got has got one electron each. जब तक हर एक ऑर्बिटल को एक एक इलेक्ट्रॉन नहीं मिला तब तक वहाँ पे पेयरिंग नहीं होता। So pairing of an electron in the orbital belonging to the same subshell does not occur, होता ही नहीं कब तक, unless each orbital belong to same shell, जब तक हर एक ऑर्बिटल उस सबशेल से जो बिलोंग करता है उसमें एक एक इलेक्ट्रॉन जाता नहीं तब तक। अगर मुझे सिक्स इलेक्ट्रॉन अगर सपोज फिलअप करना है, ठीक है, हमारे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है सपोज, हाँ, तो हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन का फिलिंग स्टार्ट करेंगे, बट पेयरिंग तो होगा नहीं, ठीक है, पेयरिंग नहीं होगा मतलब जैसे इलेक्ट्रॉन का पेयरिंग पहले नहीं होगा। इलेक्ट्रॉन का पेयरिंग अगर किया तो वो रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा तरीका जो है वो अगर सपोज मैंने ऐसा किया, it is not possible. So देखो टू पी के अभी फिर से ड्रॉ करते हैं। टू पी के हमारे पास थ्री ऑर्बिटल्स है, two p x, two p y and two p z. Two p x, two p y and two p z, ऐसे ऑर्बिटल है। अब हमें सिक्स इलेक्ट्रॉन को फिल करना है, तो हम इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू रूल पेयरिंग पहले होता नहीं जब तक एक एक इलेक्ट्रॉन जाता नहीं तब तक, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन, और हम इलेक्ट्रॉन को हाफ स्पिन से ड्रॉ कर सकते हैं जब दो इलेक्ट्रॉन एक साथ लगते, ठीक है। आपको ड्रॉ करना, आप कंप्लीट ड्रॉ करो या फिर हाफ ड्रॉ, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे गया तो अभी सेकेंड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे नहीं जाएगा, वो जाएगा सेकेंड ऑर्बिटल में और फिर जाएगा थर्ड ऑर्बिटल में। जब तक हर एक ऑर्बिटल को, इस सबशेल के सारे ऑर्बिटल को एक इलेक्ट्रॉन नहीं जाता तब पेयरिंग नहीं होता। फिर उसके बाद अब हमारे पास इलेक्ट्रॉन बचे, हमने थ्री इलेक्ट्रॉन डाल दिया, हमारे पास और थ्री इलेक्ट्रॉन बचे, तो फिर नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन जाएगा पेयरिंग में, फिर सेकेंड में पेयरिंग होगा एंड फिर थर्ड में पेयरिंग। तो इस तरीके से Hund's रूल बोलता है कि सब पेयरिंग पहले नहीं होगा जब तक हर एक ऑर्बिटल को, सबशेल के सारे एक ऑर्बिटल को इलेक्ट्रॉन मिलता नहीं तब तक। पहले एक एक इलेक्ट्रॉन सबको मिलेगा, फिर पेयरिंग स्टार्ट होगा, ठीक है। तो एक एक इलेक्ट्रॉन मिलता नहीं तब तक पेयरिंग होना पॉसिबल नहीं। तो pairing does not <coughs> pairing of electron in the orbital, pairing of electron in the orbital belong to the same subshell does not occur unless each orbital belong to subshell has got one electron. जब तक एक ही सबशेल से सबशेल में जितने इलेक्ट्रॉन बिलोंग करते हैं उसमें से जब तक सबको एक एक इलेक्ट्रॉन नहीं मिलता तब तक पेयरिंग नहीं हो सकता। मतलब पहले सिंगल इलेक्ट्रॉन फिलअप करो एंड बचे हुए इलेक्ट्रॉन को फिर पेयरिंग में डाल सकते हो। सो आपको एग्जाम्पल दिया, consider for example, consider for example filling of P subshell. मैंने अभी बताया आपको पी सबशेल के बारे में। The P subshell has three degenerate orbital. कौन से ऑर्बिटल आपको पता ही है, पी, पी सबशेल में थ्री जनरेट ऑर्बिटल कौन से है? पी सबशेल में थ्री जनरेट ऑर्बिटल कौन से? एक है टू पी एक्स, दूसरा है टू पी वाई एंड तीसरा है टू पी जेड। ये थ्री जनरेट ऑर्बिटल्स है। ओके, एंड here तीन थ्री जनरेट्स मतलब डीजनरेट मतलब क्या कि उनकी सबकी तीनों की एनर्जी सेम है बट उनका ओरिएंटेशन अलग अलग है स्पेस में। एक एक्स एक्सिस के अलॉन्ग में जाता है, दूसरा वाई में और तीसरा जेड एक्सिस के अलॉन्ग में। <coughs> तो here pairing of electron start when fourth electron enter the P subshell, ठीक है, क्योंकि इसके पास थ्री ऑर्बिटल्स है तो थ्री ऑर्बिटल जब है तो थ्री ऑर्बिटल है P two p x two p y two p z, तो पह-, पहले, अ, एक एक इलेक्ट्रॉन अगर हमने भर दिए तो थ्री इलेक्ट्रॉन सब भरते, बट चौथा इलेक्ट्रॉन जब आता है तब पेयरिंग स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे दिया कि the electronic configuration of four, sorry, the subshell has three generate orbitals and the fourth electron enters the P subshell, ठीक है। अ, तो पेयरिंग कब होता है? जब फोर्थ इलेक्ट्रॉन जब यहाँ पे आता है, थ्री इलेक्ट्रॉन तो सिंगल सिंगल फिल होते हैं, बट पेयरिंग कब स्टार्ट होता है? जब फोर्थ वाला इलेक्ट्रॉन जब आता है तब पेयरिंग स्टार्ट होता है। So electronic configuration of four electron occupying P then will be ऐसा नॉट एज <coughs> मतलब ये राइट मेथड है बट ये wrong method wrong wrong method कौन सी? कि हमने दो यहाँ पे डाल दिए, फिर दो यहाँ पे डाल दिए, चार हो गए। ठीक है? तो ये जो मेथड है वो रॉन्ग है और ये राइट है। मतलब हम पहले एक एक इलेक्ट्रॉन डालेंगे, चौथा बचेगा तो वो पेयरिंग में डालेंगे, पर हम डायरेक्ट पेयरिंग करके नहीं डालेंगे तो एक ऑर्बिटल पूरा खाली बचे तो इट इज़ नॉट पॉसिबल ठीक है? सो यही आपको दिया है कि ये जो मेथड दी है आपको, इसमें से this is wrong method and this is right method sorry sorry it's wrong हाँ। इसमें से ये जो मेथड है इट इज़ रॉन्ग मेथड क्योंकि एक ऑर्बिटल बचता है and this is right method. So it is observe that half filled and fully filled set of degenerate orbital has extra stability. हमने क्या ऑब्जर्व किया है? इट इज़ ऑब्जर्व दैट हमने ये ऑब्जर्व किया है कि half filled and fully filled, half filled and fully filled set of degenerate orbitals has extra stability. अब ये पॉइंट कहाँ से आया देखो, ये पॉइंट अभी बीच में आ गया तो बुक बता देती। <coughs> हमारे कोई भी एस ऑर्बिटल अगर है तो उसकी कैपेसिटी दो इलेक्ट्रॉन्स की होती है, मतलब एस ऑर्बिटल में हमेशा <coughs> दो इलेक्ट्रॉन जाएँगे, चाहे वो वन एस ऑर्बिटल हो, वन एस हो या फिर टू एस हो या फिर थ्री एस हो या फिर फोर एस हो, तो हर एक इसमें कितने इलेक्ट्रॉन जाएँगे, one s two, two s two, two three s two, मतलब हर एक के इसमें दो दो इलेक्ट्रॉन जाएँगे, ठीक है। और जो पी ऑर्बिटल होता है उस मतलब एस ऑर्बिटल की जो कैपेसिटी है, एस ऑर्बिटल की कैपेसिटी हमेशा कितनी की होती है, दो ऑर्बिटल, दो इलेक्ट्रॉन की, पी की सिक्स इलेक्ट्रॉन की, डी की टेन इलेक्ट्रॉन की और एफ की फोर्टीन इलेक्ट्रॉन की कैपेसिटी होती है, ठीक है। और आपको पता है कि पी के थ्री थ्री सब शेल्स है, तो हर एक इसमें दो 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 जाएँगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा। डी के पाँच है, पाँच सब शेल्स है तो फाइव टू ज़ा टेन, मतलब हर एक इसमें दो दो जाएगा। और एफ के सेवन सेवन है तो इसमें भी हर एक ऑर्बिटल में दो जाएगा, मतलब सेवन टू ज़ा फोर्टीन। इस तरीके से उसका डिवीजन होता है। मतलब पी के <coughs> सॉरी पी के थ्री डिजनरेट ऑर्बिटल है तो हर एक में दो जाएगा, और डी के फाइव डिजनरेट ऑर्बिटल इस हर एक इसमें दो दो जाएगा तो दो दो मिला के दस हो जाएगा। और एफ में एफ में सेवन डिजनरेट ऑर्बिटल होते तो हर एक इसमें दो दो इलेक्ट्रॉन जाते तो टोटल फोर्टीन इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। समझ में आया? तो अगर हमारे टू पी में टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन, हमारे कोई भी पी ऑर्बिटल टू पी हो, थ्री पी हो <coughs> या फिर फोर पी हो या फिर फाइव पी हो, अगर इसमें थ्री इलेक्ट्रॉन्स है हर एक इसमें तो ये कैसा हो गया, हाफ फिल। अगर टू पी में सिक्स है, टू थ्री पी में भी सिक्स है, फोर पी में भी सिक्स है, फाइव पी में भी सिक्स है, तो ये फुल्ली फिल्ड हो गया। मतलब उसकी जितनी कैपेसिटी है उतनी पूरी फिल है। टू पी की और पी की कैपेसिटी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स की होती है तो हर एक पी में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स है तो ये हो गया फुल फिल।
और उसका आधा मतलब टू पी में थ्री है या फिर थ्री पी में थ्री या फिर थ्री फोर पी में थ्री, थ्री मतलब सिक्स का आधा, तो ये क्या है हाफ फिल। अगर ऐसे इलेक्ट्रॉन्स अगर है हाफ फिल ऑर्बिटल है या फिर फुल फिल है तो वो हमेशा एक्स्ट्रा स्टेबल होते हैं। मतलब ये टू पी थ्री भी स्टेबल है, थ्री पी थ्री भी, ये सारे ऑर्बिटल स्टेबल है क्योंकि ये फुल्ली फिल्ड भी है और हाफ फिल्ड भी, मतलब कुछ ऑर्बिटल हाफ फिल्ड बताया मैंने और कुछ फुल फिल्ड। तो अगर जितनी कैपेसिटी है उसमें पूरे इलेक्ट्रॉन्स या फिर उसके आधे इलेक्ट्रॉन, तो वो हमेशा, अ, क्या होते हैं, अ, उसको क्या बोलते हैं, वो, अ, एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी शो करते हैं। या फिर अगर मैंने डी के बारे में कंसिडर किया, सपोज़ मैंने, अ, सपोज़ मैंने थ्री डी लिया, ठीक है, टू डी तो होता नहीं है, थ्री डी है या फिर फोर डी या फिर फाइव डी कुछ भी है। तो अगर मैंने थ्री डी की कैपेसिटी कितनी बताई मैंने, डी की कैपेसिटी हमेशा टेन इलेक्ट्रॉन्स की होती है, हमेशा याद रखना डी की कैपेसिटी कितनी होती है, टेन इलेक्ट्रॉन। थ्री डी हो फोर डी हो सभी में पूरे टोटल टेन इलेक्ट्रॉन जाते हैं और उसके सब पाँच टाइप्स है। तो मैं वो इलेक्ट्रॉन का जब आप पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो आप इतना याद रखना है कि डी की कैपेसिटी कितनी होती है, टेन इलेक्ट्रॉन्स की डी की कैपेसिटी होती है। तो उसके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग डी की कैपेसिटी कितनी होती है, टेन डी की कैपेसिटी कितनी होती है, टेन इलेक्ट्रॉन्स की। अगर मैंने थ्री डी कंसिडर किया या फिर फोर डी कंसिडर किया, फाइव डी भी आ सकता है, <coughs> ठीक है, अब फाइव डी लिख लेती हूँ, ठीक है। तो अगर थ्री डी में टेन का आधा मतलब पाँच, यहाँ पे भी पाँच, यहाँ पे भी पाँच, और यहाँ पे डी की कैपेसिटी टेन के मतलब थ्री डी में टेन, फोर डी में टेन, थ्री डी में, तो ये जो ऑर्बिटल्स है, तो ये orbital three D five, four D five, five D five, ये कैसे हाफ फिल्ड है, और ये three D ten, four D ten, five D ten, ये फुल फिल है। तो ये ऑर्बिटल कैसे एक्स्ट्रा स्टेबल है, मतलब कैपेसिटी के आधे या फिर कैपेसिटी के पूरे फुल इलेक्ट्रॉन्स अगर ऑर्बिटल में है तो वो ऑर्बिटल फुल फिल होता है। वैसे एफ में, एफ में कितना होता है, एफ में अगर फोर्टीन है तो वो फुल फिल, एफ में अगर सेवन है तो वो हाफ फिल, ठीक है। और दोनों भी क्या होते हैं, एक्स्ट्रा स्टेबल होते हैं, ठीक है। वो कैसे होते हैं, एक्स्ट्रा स्टेबल होते हैं। तो आपको याद रखना है एफ सेवन एफ फोर्टीन, ये एफ सेवन ये हाफ फिल्ड है और एफ फोर्टीन ये फुल फिल्ड है। तो हाफ फिल्ड है या फिर फुल फिल्ड ऑर्बिटल है वो हमेशा एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी शो करता है। क्लियर हो गया, तो ये एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी का पॉइंट हो गया, ठीक है। पी में, पी में कितना, पी में एस में दो, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, और एस का वन हाफ फिल्ड, पी का सिक्स फुल फिल और पी का थ्री हाफ फिल, डी का टेन फुल फिल और डी फाइव हाफ फिल, ठीक है। एफ का फोर्टीन फुल फिल, एफ का सेवन हाफ फिल। अगर ये ऐसा कॉन्फ़िगरेशन है तो वो कैसे होते हैं, एक्स्ट्रा स्टेबल होते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और इसके डाउट्स आपके इलेक्ट्रॉनिक में क्लियर हो जाएंगे। तो इस लेक्चर में यहीं तक, thank you.